जय हिंद प्यारे दोस्तों, आज से हम स्टार्ट करते हैं GEOMETRY, जो कि आपको 400 क्वेश्चन यूट्यूब में इस किताब का प्रॉपर मिल जाएगा। बढ़िया से आप उसे पढ़ लीजिए। अगर आप SSC की कोई भी एग्जाम की तैयारी करते हैं आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही साथ आपको हम बता दें, इस किताब का पूरा सॉल्यूशन प्रकाश अवस्थी ऐप में नाम मात्र के शुल्क में अवेलेबल है। उसके लिए आपको download Prakash Awasthi app, complete solution आपको मिलेगा। इस किताब में SSC के सारे एग्जाम को कवर किया गया है। CGL, tier 1, tier 2, CHSL, CPOSI, MTS, GD सभी को कवर किया गया है। 7525 क्वेश्चन का सॉल्यूशन नाम मात्र के शुल्क में। इस बात को आप समझ गए होंगे। एक और बात को समझो, ये किताब इंग्लिश और हिंदी मीडियम यानी बाइलिंगुअल है और यहां पर अर्थमेटिक लिखा हुआ है, इसमें अर्थमेटिक भी है और एडवांस भी है। जी हां, जब आप GEOMETRY इस किताब का यूट्यूब में या प्रकाश अवस्थी ऐप में आप पढ़ रहे होंगे, प्रकाश अवस्थी ऐप में भी GEOMETRY के सारे वीडियो निःशुल्क कर रखे हैं जो कि बच्चा पढ़ सकता है 400 क्वेश्चन। जब इस किताब का पढ़ रहे होंगे आप, ठीक है, तो आपको स्वयं समझ में आ जाएगा। ठीक है, इस कोर्स को कैसे बाय करना है, बच्चा हमें कमेंट करता है तो उसके बारे में हम बता दें। प्रकाश अवस्थी ऐप को आप डाउनलोड कर लेना। उसके बाद आप इस स्टोर में जो यहां लिखा हुआ स्टोर, इस पे क्लिक करना। इस स्टोर में आप क्लिक करना। जब आप इस स्टोर में क्लिक करेंगे तो यहां बाय नाउ पे जाएंगे। बाय नाउ पे जाते ही बच्चा घबरा जाता है जब ट्रिपल नाइन रुपीज देखता है, तो इसीलिए हमने इसमें एक जबरदस्त ऑफर दे रखा है और इसमें भर भर के वीडियो 2 साल की वैलिडिटी के साथ, क्योंकि SSC के सारे एग्जाम कंडक्ट होने में 2 साल लगी जाता है। हमने ऑफर दे रखा है, ठीक है, बहुत बड़ा ऑफर दे दिया है बच्चा, बहुत बड़ा, 600 रुपए ऑफ का ऑफर है। जी हां, 600 रुपए ऑफ का ऑफर है। इसमें ऑफर आते रहते हैं। यहां पर ऑफर जब जाएंगे तो कूपन कोड अवेलेबल पे क्लिक करेंगे, वहां पर इसको अप्लाई करेंगे और अप्लाई करते ये कोर्स 399 यानी 2 साल की वैलिडिटी के साथ 350 वीडियो के साथ, जी हां, जो कि आपको पहले ही मिल जाएंगे। ऐसा नहीं कि पंचवर्षीय योजना में टीचर ने कोर्स आपको दिया और कोर्स कराया नहीं, सब कुछ आप प्रकाश अवस्थी ऐप में जाकर देख सकते हो। और इसमें advance maths की थ्योरी के भी वीडियो होंगे, ऐसा नहीं कि इसी किताब के होंगे, जिस किताब के तो होंगे ही होंगे, प्रॉपर फोल्डर बने होंगे। एक बार जरूर आप कोर्स में जाकर चेक करना। प्यारे दोस्तों, अब यहां से आप GEOMETRY बढ़िया से पढ़िए यूट्यूब में और देखिए। हां, इसमें शुरुआत की कई क्लासेस डिजिटल बोर्ड पे नहीं है, बाद में इसका 80% कोर्स डिजिटल बोर्ड में है, 20% नहीं, जिसमें GEOMETRY भी हमारे व्हाइट बोर्ड में पढ़ाया गया है। तो प्यार से पढ़िए, अच्छे से सीखिए।
हेलो एंड वेलकम, मैं यानी प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे मगर प्यार से। क्वेश्चंस के लेवल अच्छे होंगे, आराम आराम से बताएंगे, जिससे आप एक एक वर्ड को समझ सकें। स्टार्ट करते हैं आज का अपना सेशन। याद रहे थ्योरी पे भी वर्क करते रहना, जो आपको 50 घंटे की थ्योरी हमने प्रोवाइड की है। चलिए, कहता है एक त्रिभुज एबीसी कॉमा एक वृत्त जिसका केंद्र ओ है। देखो यहां पर खेल गया, पहले तो कह रहा है एक त्रिभुज एबीसी और एक वृत्त जिसका केंद्र ओ है, के के अंतर्गत बनाया गया, मतलब जो त्रिभुज बनाया गया है वो वृत्त के अंदर बनाया गया। तो ये वृत्त है, थोड़ा बड़े चित्र रहेंगे, चिंता मत करो, अभी त्रिभुज बनाएंगे धैर्य रखकर। फिर कहता है केंद्र ओ है, कोई दिक्कत नहीं, केंद्र ओ है। एओ को बढ़ाने पर के एडी पर परपेंडिकुलर, इसका मतलब A B as a diameter या बी सी या सी ए डायमीटर नहीं है, मतलब इसका केंद्र कहीं ओ है। तो इसका केंद्र हमने क्या कर दिया, ओ कर दिया, हमें कोई आपत्ति नहीं। अब त्रिभुज आप कैसा बना लो, ऐसे ही बना लो, सीधी सी बात है, क्योंकि केंद्र है तो ए बी सी, क्योंकि तीनों साइड हमारे क्या है, त्रिभुज पर है। तो कहता है a triangle ABC is inscribed in a circle with center O, AO is produced to meet the circle at K। मतलब ये O थोड़ा सा हल्का सा ऐसे कर लें, वरना स्ट्रेट से परपेंडिकुलर लगता है बच्चों को। ये ऐसे मिला, ठीक है। भाषा बड़े आराम से करेंगे। ए को बढ़ाने पर के पर मिलता है और एडी परपेंडिकुलर है बीसी पर, इसलिए हमने इसको हल्का तिरछा किया। अब एडी ये परपेंडिकुलर है, एडी परपेंडिकुलर है बीसी पर, नॉट ए बिग डील। हमसे कहता है एंगल बी 80 डिग्री है, ये 80 डिग्री है, एंगल सी 64 डिग्री है, ठीक है। फिर हमसे कहता है एंगल सी, ठीक है, हमसे कह रहा है एंगल डी ए के का मान बताइए। प्यारे दोस्तों, जितना आप पेशेंस रखोगे उतनी जल्दी समझ में आएगा। सर कैसे, अभी सब समझ में आ जाएगा। सारा खेल है डायग्राम जो कि मोहब्बत से बनाया। ये लाइन अगर सीधी नहीं लग रही है कोई बात नहीं, सीधी बना देते हैं।
ठीक है, अब अच्छे समझो, हमसे डी ए के का बड़े पेशेंस से डी ए के हमसे ये एंगल के बारे में बात की है इसने, ठीक है, ये एंगल के बारे में हमसे बात की है। अब सर कैसे निकालूं, ये बड़ा मुद्दा है। पहली बात तो अगर ये 80 है और ये 64 है तो ये हम जान गए कि ये कितना होगा, 10 इसमें 26 इसमें, तो ये 36 होगा। मतलब एंगल ए ये पूरा बात करें तो ये 36 होगा। बड़े पेशेंस से बताएंगे, ठीक है। और एक चीज समझो, अगर मैं बात करूं ए डी सी की तो ये 90 ये 64, तो ये पूरा का पूरा जो एंगल होगा वो 26 होगा, ये पूरा का पूरा 26 होगा। सर इस पे भी चर्चा कीजिए, तो कर तो दिया ही कि ये हमारा इतना होगा। अब के सामने भाई मोटा मोटा हिसाब हम लोग लेते हैं कि अगर मैं बात करूं ए बी सी में तो अगर ये 80 ये 64 ये 36, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का सम 180 होता है। और अगर मैं बात करूं ए डी सी में ये 64 तो ये 26 होगा। अब सर कैसे करोगे, ये एक बड़ा मुद्दा है कि सर कैसे आप आंसर को लाओगे। और देखिए ये मुद्दा होना भी चाहिए कि ऐसा नहीं कि आंसर आ जाए। सोचो, दिमाग लगाया हमने, हमने दिमाग क्या लगाया कि ये ऐसे मिला दिया, ये ऐसे मिला दिया, तो ये और ये दोनों हमारी क्या त्रिज्याएं हो जाएंगी। सीधी सी बात है, ये दोनों हमारी त्रिज्याएं होंगी। और अगर हमको बस ये वाला एंगल मालूम चल जाए, ये मालूम चल जाए भाई ये 90 ये मालूम चल जाए तो ये निकल आएगा। इस पे विचार कीजिए कि कैसे आप इस एंगल को निकालेंगे। ठीक है, एक बार मुझे क्वेश्चंस थोड़ा सा और पढ़ना पड़ेगा, मजबूरी है, आप भी समझ रहे होगे। ठीक है, एक त्रिभुज एबीसी में एक वृत्त जिसका केंद्र ओ है अंतर्गत बनाया गया। ठीक है, हमें कोई आपत्ति नहीं, हमें कोई आपत्ति नहीं। ठीक है, ठीक है, ठीक है, समझ गया। ठीक है, एक चीज समझो, यहां तक हमने कोई एक्स्ट्रा काम नहीं किया। अब एक चीज समझो कि केंद्र पर बना हुआ कोण, केंद्र पर बना हुआ कोण वृत्त पे बने हुए कोण का दो गुना होता है। अगर ये 80 है तो ये 160 होगा। ये दोनों त्रिज्याएं हैं, ये दोनों त्रिज्याएं हैं, तो ये दोनों एंगल बराबर होंगे। ये 180 तो बचा 20, यानी ये 10 होगा और ये भी 10 होगा। प्यारे दोस्तों, अगर ये 26 है पूरा लाल तो ये 16 होगा, इसका आंसर 16 आएगा। The right answer of this question guys 16 आ जाएगा। एक बार फिर से समझो, एक बार फिर से समझो, मगर प्यार से।
बड़े आराम से ये सेशन कराया जाएगा, थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि हम कुछ लिखेंगे नहीं, सीधे भर का ही भरना ही सिखाएंगे। कह रहा है कि एबीसी एक त्रिभुज है जो कि सरकम सर्कमस्क्राइब बाय अ सर्कल, ठीक है, इसका सेंटर ओ है, तो यहां कहीं ओ मान लिया क्योंकि सीधा मानेंगे तो फिर लगता है परपेंडिकुलर, तो ओ मान लिया। फिर हमसे कहता है ए ओ को बढ़ाया गया और वह के पर मिलता है, मतलब ये लाइन ऐसे के पर मिल रही है, क्वेश्चन तो नहीं दिख रहा, ठीक है, नीचे के है, ये आपको समझ गए होंगे, और ये हमारा ओ है। फिर हमसे कहता है कि एडी एज ए परपेंडिकुलर, मतलब ये हमारा क्या है, लंबवत है, और हमसे कहता है सिर्फ डी ए के का मान, तो डी ए के हमें ये एंगल निकालना है। कहता है ये वैल्यू तो 80 है, ये गिवन है, और ये वैल्यू 64 है। अब खेला देखो, क्योंकि दोबारा में ज्यादा समझ में आता है। अगर सेंटर से हमने ये चीज ऐसे मिला दी तो ये दोनों हमारे बराबर हो जाएंगे, क्योंकि ए ओ और ओ सी सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पे होंगे, मतलब त्रिज्याएं कहलाएंगे। ये वृत्त पे कोण है और ये केंद्र पर है, तो कहते हैं कि केंद्र पर बना हुआ कोण वृत्त पे बने हुए कोण का दो गुना। अगर ये 80 है, अगर ये 80 है तो ये समाज इसे 160 कहेगा। ये दोनों भुजाएं बराबर, तो भुजाएं बराबर तो दोनों कोण बराबर, यानी ये 10 और ये 10, क्योंकि 10 10 160। पहले बोलो हाँ। एक मोटा मोटा देखो कि ये एंगल 90 है और ये एंगल 64 है, तो ये पूरा 26 हो जाएगा। सर क्यों? अगर मैं ए डी सी ट्रायंगल की बात करूं तो त्रिभुज के तीनों कोणों का सम 180 होता है। अगर ये 90 तो 64 और 26 90 होना चाहिए, और ये लाल वाला 10 है तो ये 16 हो जाएगा, तो डी ए के हमारा 16 आएगा। याद रहे आज के जो क्वेश्चंस हैं बच्चा, उसमें हम समय ज्यादा लगाएंगे। देखिए एक बार नहीं दो दो बार बताएंगे, जिससे हम लिखे ना कोई थ्योरी और आप एक बार में समझ जाएं। याद रहे सेशन और ये किताब दोनों अच्छी है और प्यार से पढ़ाया जाएगा। 228 के बाद 229 नंबर क्वेश्चन लगाइए सभी लोग मोहब्बत से, और पूछता है भारत कि आंसर क्या आएगा। जी हां दोस्तों, पूछता है भारत कि आंसर क्या आएगा, तो बहुत धैर्यपूर्वक 229 का आंसर सभी लोग बताइए। इसके पहले के सेशन आपने देखे होंगे, बड़े स्लो वर्जन में GEOMETRY को पढ़ाना चाहिए जिससे बच्चा सीखे।
आज तो वैसे भी हम कोशिश करेंगे एक क्वेश्चन को दो दो बार बताएं, ठीक है। कहता है ओ केंद्र वाले एक वृत्त की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है, मतलब एक सर्कल है, थोड़े बड़े सर्कल बनाएंगे, और ओ केंद्र वाले त्रिज्या 10 है, तो इतना अभी माइंड में सेट है। विद सेंटर ओ, कहता पीक्यू और PR two chord each other length 12, मतलब दोनों की लेंथ 12 है। हमेशा याद रखना, जब भी ऐसा बोले पी क्यू ऐसे बनाना हमेशा, पी क्यू और पी आर, ये माइंड में आज से सेट कर लो कि जब भी पी क्यू और पी आर बनाए ये, क्योंकि ये होता है 5 स्टार क्वेश्चन, बहुत पूछा गया है और बहुत अच्छे से समझना होगा, अलग-अलग तरीके से पूछा जाता है, ठीक है। यहाँ टीयर 1 में टीयर 2 तक की पूछा गया है। कहता ओ केंद्र वाले एक वृत्त की त्रिज्या 10 है, पी क्यू और पी आर प्रत्येक 10-12 सेंटीमीटर त्रिज्या है, पीओ पीओ क्यू आर जीवा को एस पर काटती है, पीओ क्यू आर जीवा को एस पे काटती है, ठीक है। बाकी आप समझ गए, ये त्रिज्याएं होंगी, ये त्रिज्याएं होंगी। तो हमसे कहता है ओएस की लंबाई ज्ञात कीजिए। किसकी चाहिए हमें इस बार? ओएस की लंबाई, मतलब इस पोर्शन की लंबाई। इससे पहले सेम पैटर्न का जब आपने क्वेश्चन पढ़ा होगा तब हमने क्यूएस की लंबाई ज्ञात कराई होगी। यहां पर यह भावनाओं में बह गया और इसने अपनी चीजों को बदला, और ये जो चाहता है हमें वही निकालना पड़ेगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो हमें इस बार ओएस की लंबाई चाहिए। धैर्य रखो, कुछ हमें दिया गया था, सब सारे शब्द होंगे एक एक चीज। ये हमें 12 दिया गया और ये भी हमें 12 दिया गया। त्रिज्या जो कि हम जानते हैं 10 है, त्रिज्या जो कि हम जानते हैं 10 है। पहले बोलो हाँ। अब देखो इससे इस पे परपेंडिकुलर डाला गया। जब ये परपेंडिकुलर जाएगा, फिलहाल तो ये भी परपेंडिकुलर होगा और जो ये होगा क्यू एस वही एस आर होगा, और जो चीज ऊपर बन रही है वही चीज नीचे बनेगी, तो वो कोई फर्क नहीं पड़ता, बात बराबर है। तो प्यारे दोस्तों ये 6 हो जाएगा, ये 6 हो जाएगा, क्योंकि परपेंडिकुलर डाला गया दो बराबर भागों में। क्यों? क्योंकि क्यू ओ और पी ओ हमारा क्या है, क्या है, इक्वल साइड है, ठीक है, both are equal, that means radius है। अब देखा जाए ये 6 है, ये 6 है और ये डंडी 10 है, तो ट्रिपलेट से ये डंडी 8 आ जाएगी। क्या आ जाएगी? 8 आ जाएगी। तो सबसे पहले हम क्यूएस निकालेंगे। क्यूएस कैसे निकालेंगे? क्वेश्चन हटा दिया ना, हाँ। इसको मैं अलग से डायग्राम बनाता हूं जिससे आप अच्छे से समझो, और जब पहले भी बताया होगा तो भी हमने अलग से बताया होगा, नहीं बताया तो फ्यूचर में फिर बताएंगे। ऐसे परपेंडिकुलर।
ऐसे ये छः छः, ये डंडी आठ, ये हाइट हमें चाहिए नहीं मालूम, ये ऐसे, ठीक है। प्यारे दोस्तों एक चीज समझो, अगर मुझे इस राइट एंगल ट्रायंगल का एरिया निकालना होगा तो कहते हैं one by two base into height, मतलब बारह गुणे आठ, और one by two base into height दस गुणे आठ, आठ से आठ काटो, आधे से आठ आधा गया, आधे से आधा गया, अच्छा ये आठ कहाँ, ये तो एच है ना, सॉरी, तो आधे से आधा गया, बारह अट्ठे छियानवे डिवाइड बाय दस, तो एच बराबर नाइन पॉइंट सिक्स, मतलब ये हाइट हमारी नाइन पॉइंट सिक्स आ गई, और ये ऑलरेडी त्रिज्या है तो पाइथागोरस से हम ये निकाल लें। इसके लिए भी आप टेक्नोलॉजी का सहारा लो। सर कौन सा, यहां से अगर छियानवे और सौ लिखा होता तो ये पच्चीस और चौबीस का रेशियो होता। एक ट्रिपलेट्स पड़ा था सात चौबीस पच्चीस, मतलब इसका चार गुना, मतलब पॉइंट फोर टाइम्स, इसका पॉइंट फोर टाइम्स, मतलब समझ गए ना, सौ दशमलव लग जाएगा, तो इसका भी पॉइंट फोर टाइम्स टू पॉइंट एट, मतलब एसओ की वैल्यू आ गई क्या, two point eight. The right answer of this question guys two point eight आएगा। तो बस छोटी सी चीज की गई, मोहब्बत के साथ किया गया, ईमानदारी से नोट्स में शामिल करना और दोबारा देख लेना, क्योंकि ऑलरेडी हमने इस चीज को यहां पर बना के दिखाया है, हमने कोई रॉकेट साइंस नहीं लगाया। भाई त्रिभुज का एरिया बेस इंटू हाइट होता है, तो पहले बेस ये लिया, हाइट ये लिया, फिर बेस ये लिया, हाइट ये लिया, तो दोनों हाइट निकल आई। फिर उसके बाद देखो क्यू एस ओ, तो हाइट मिल गई, ये मिल गई, पाइथागोरस से ये लगाया, पर यहां पर हमने थोड़ा एडवांस कर दिया, ट्रिपलेट्स का सहारा लेके टू पॉइंट एट घोषित कर दिया। समझ गए कि नहीं? ट्रिपलेट कैसे जाने, नाइन पॉइंट सिक्स से दशमलव हटाया तो यहाँ दस जीरो, तो छियानवे सौ का रेशियो चौबीस पच्चीस, तो सात चौबीस पच्चीस। पर देखा जाए नाइन पॉइंट सिक्स से तो चौबीस में फोर पॉइंट फोर का गुणा करोगे तो नाइन पॉइंट नाइन्टी सिक्स आएगा, और पच्चीस में पॉइंट फोर का करोगे तो समझ गए ना, मतलब पच-, ये नाइन पॉइंट सिक्स हो जाएगा और ये दस हो जाएगा जब ऐसा करोगे, ठीक है, समझ गए ना। चले बढ़िया क्वेश्चन, प्यार से पढ़ाता हुआ मासूम सा टीचर। दो सौ बारह के बाद दो सौ, सॉरी दो सौ बारह था, दो सौ उनतीस के बाद दो सौ तीस नंबर क्वेश्चन सभी लोग लगाइए, धैर्य के साथ लगाइए। सबसे बड़ी बात, जिसने धैर्य रखा उसके सारे आंसर सही आएंगे। तो सारा खेल है आपके धैर्य पर, कितने प्यार से आपने इसमें धैर्य रखा। चलिए बहुत आराम से बताएंगे।
क्योंकि सारे क्वेश्चंस अच्छे हैं और जब अच्छे क्वेश्चंस होते हैं तो सिखाना चाहिए, टाइम पास कराने से कोई फायदा नहीं। हाँ, अब 230 आपको आसान लगेगा, दो चार क्वेश्चन हमेशा हल्के होते हैं, समझो। In a circle with centre O, कोई एक सर्कल है, in a circle with centre O, कोई सर्कल है जिसका सेंटर क्या है, ओ है। केंद्र वाले एक वृत्त में एबीसी एक चाप है। क्या है एबीसी? एक चाप है। अब कहां पर है, अभी रुक जाओ। जो वृत्त के केंद्र पर 140 डिग्री का कोण बनाता है, तो इन जनरल चाप हम ऐसे रखेंगे और ये 140 डिग्री का कोण भाई ऐसे रखेंगे, तो ये ए, ये बी और ये फिर सी ऐसे, क्योंकि यहां टच एक चाप लगाया, एबीसी एक चाप लगाया, समझ गए कि नहीं। और जीवा एबी को बिंदु पी तक खींचा जाता है, जीवा एबी को बिंदु पी तक, तो बाहर ही जाएगी, ये जीवा हो गई, बिंदु पी तक खींचा जाता है, खींच दो भाई। फिर कहता है सीबीपी बराबर होगा, C B P, C B P बराबर होगा, हमें ये कोण निकालना है। अब इतना ही इंफॉर्मेशन दिया गया और कुछ नहीं। पहली बात क्या कहा गया कि एबीसी एक चाप है, हमने तुरंत चाप नहीं बनाया। फिर हमसे कहता कोण 140 डिग्री, तो हम समझ गए कि ऐसे बनता है ये, तो एबीसी ऐसे लिखा, इसको 140 लिखा। फिर हमसे कहता है जीवा एबी मतलब कॉर्ड एबी, तो this is the chord AB, और इसको बढ़ाया गया, कॉर्ड एबी को बढ़ाया गया, इंक्रीज किया गया, प्रोड्यूस किया गया, तो पी तक। फिर हमसे घूम गया, हमसे कहता भैया सीबीपी का कोण बताओ। देखो इसमें एक ही फंडा होता है, ऐसे करके हम एक्स्ट्रा ड्रॉ करते हैं, इसीलिए क्वेश्चन अच्छा होता है। अब ये केंद्र पर बना है तो वृत्त पे बनेगा 70, भाई ये सेंटर पे है तो सर्कल पर 70 होगा। और ये हो गया साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, क्योंकि एक टच यहां कर रहा है, 2 3 और 4, 4 टच कर रहे हैं तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल होते हैं। तो अगर ये 70 है तो ये 110 हो जाएगा, क्योंकि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में चक्रीय चतुर्भुज में आमने सामने के कोणों का सम 180 होता है, मतलब इन दोनों कोणों का सम क्या होगा, 180 होगा। और this is the straight line, that's why ये 70 होगा। तो आज से हम ये भी याद रखेंगे कि ये दोनों सेम सेम होते हैं। तो 70 is the right answer of this question, यानी कॉन्सेप्ट इज द पावर, जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। 231 नंबर क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चंस आसान भी होते हैं, ऐसा लोगों का कहना है, और सीखेंगे।
सीखेंगे मगर प्यार से। कहता है तेरह सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त में एक जीवा खींची गई जो कि पांच सेंटीमीटर की दूरी पर है, जीवा की लंबाई क्या? तो कुदरत की माया, ये आसान क्वेश्चन है। तेरह सेंटीमीटर वाले वृत्त पे एक जीवा खींची गई, तो ये जीवा हमने खींच दी और केंद्र से पांच की दूरी है, मतलब सेंटर से ये पांच की दूरी है और इसकी रेडियस तेरह होगी जो, जो कि गिवन है। तो बच्चा अब तो ये बिल्कुल आसान है क्योंकि हम जानते हैं पांच बारह तेरह ट्रिपलेट्स होता है, तो बारह ये हो गया, बारह ये हो गया, क्योंकि और ये भी जानते हैं कि ये परपेंडिकुलर होता है और ये दो बराबर भागों में डिवाइड कर देता है, सभी जानते हैं। पहले समझो, एक्चुअली में आइसोस्केलस समद्विबाहु त्रिभुज बनता है भाई, ये त्रिज्या ये त्रिज्या और ये कॉर्ड है तो ये परपेंडिकुलर आएगी, दो बराबर भागों में बांटेगी, ये एंगल बाइसेक्टर भी होता है, समझ गए ना। और हमसे कह रहा है कि भैया जीवा की लंबाई तो बारह दूनी चौबीस इज द राइट आंसर। चलिए दोस्तों, जीवा जीवा करके एक क्वेश्चन दो सौ बत्तीस नंबर जो आया, उससे पहले हम आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लिखवा देते हैं, आप उन्हें याद करेंगे तो ऐसे क्वेश्चन में आपको आसानी रहेगी। देखिए दो चीजें होती हैं और रट लो, टाइम बर्बाद मत करना, याद कर लेना, कहीं प्रूव करने की जरूरत नहीं होती। जैसे ये कॉर्ड है हमारा ए बी और ये कॉर्ड है हमारा सी डी, ये दो जीवाएं इंटरनली इंटरसेक्ट कर रही, मतलब अंदर काट रही। तो कहते हैं, कहते हैं कि अगर अंदर काट रही तो ए से पी, या ऐसा कर लो, ए से पी नहीं, पी से ए कर लो, पी से बी बराबर होगा पी से सी और पी से डी। याद रहे ये दोनों हमारे जीवा को हम लोग कॉर्ड बोलते हैं, ठीक है, इंटरनली इंटरसेक्ट कर रहे हैं, एक दूसरे को काट रहे हैं। अगर हमसे कोई कह दे एक्स, एक्सटर्नली बाहर की ओर, बाहर की ओर जैसे ये पी रहता है इसी को हम ए बी कहते हैं और ऐसे ही सी डी लिख देते हैं। इसे हम लोग वैसे बोलते हैं इंग्लिश में सेकंड, जिसे छेदक प्रतिछेदक जो भी बोल दो, दो जीवाओं को बढ़ाया गया और बाहर कहीं कटवाया गया। तो इसमें भी यही लगता है कि P से A, P से B बराबर P से C और P से D। ये फॉर्मूले आपको याद करने, धीरे धीरे फॉर्मूले बढ़ेंगे क्वेश्चंस की ओर, क्योंकि चार सौ क्वेश्चन अगर हैं तो पढ़ाना पड़ता है, मजाक नहीं होता। तो अच्छा था, इस प्रॉपर्टी को आप लिख सकते हैं, बोलो हाँ कि सर हम लिख लेंगे इस प्रॉपर्टी को, और बिना लिखे काम नहीं चलेगा ऐसा माना जाता है। तो पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और प्रॉपर्टी को जरूर लिखते रहिएगा। तो अच्छा क्वेश्चन था जो कि बता दिया गया, अच्छा क्वेश्चन नहीं बताया गया, प्रॉपर्टी बताई। अब दो सौ तेईस नंबर क्वेश्चन को सीखेंगे।
कहता है एक वृत्त की दो जीवा ए बी और सी डी वृत्त के केंद्र पर बिंदु पी पर एक दूसरे को काटती। एक वृत्त की दो जीवा, एक वृत्त की दो जीवा ए बी और सी डी वृत्त के केंद्र पर पी पर एक दूसरे को काटती हैं। बना लो भाई ए बी सी डी, कैसे भी कर लो ए बी सी डी। अभी थ्योरी बताइए, बस वही है, और सीधे याद करते हैं सभी लोग, प्रूफ प्रूफ नहीं करते। कहता है हमसे ए बी बराबर दस, अगर ए बी दस है तो इसे एक्स ले लो और इसे दस माइनस एक्स। सर क्यों? क्योंकि ए बी बराबर, और हमसे कहता है पी सी पांच है, पी सी पांच है, ए पी चार है, तब सी डी ज्ञात करो। ओके, तो यहां बदल गया, इसने ए बी बराबर दस तो बोला, पर आगे इसने बोला ए पी चार है, तो अगर ये चार है तो ये छह होगा और ये हमारा एक्स होगा, ये हमारा क्या होगा, एक्स होगा। बस खेल जाओ मेरे भाई। प्रॉपर्टी अभी बताइए, पी से ए जो कि चार आएगा, पी से बी जो कि छह आएगा, पी से सी जो कि पांच आएगा और ये पी से डी एक्स आएगा। तो चौबीस बटा पांच जिसे फोर पॉइंट एट एक्स यानी पीडी की वैल्यू बोलेंगे। पर हमसे कहता है सीडी बताओ, क्या कहता है, सीडी बताओ। तो सीडी ये फोर पॉइंट एट है बच्चा, और ये इसको जब जोड़ेंगे तो नाइन पॉइंट एट आंसर आएगा। This is the value of CD. ये किसकी वैल्यू है, सीडी की वैल्यू है, जो कि हमें प्यार से पढ़ना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मगर प्यार से, धैर्य, संयम और विवेक से हर चीज को हम लोग सीखेंगे, बहुत मोहब्बत से। चलिए, कहता है in a circle with centre O and arc ABC subtend an angle एक सौ दस। फिर से देखो कुछ ऐसा ही बोला है, आर्क एबीसी। प्यारे दोस्तों एबीसी हम लिख देंगे, ये एंगल एक सौ दस है और यहां पर हमसे एबीसी आर्क की बात कर रहा है तो एबीसी आर्क हो गया। फिर कहता है the chord AB produce to at P, same pattern का क्वेश्चन, द कॉर्ड एबी, तो ये एबी प्रोड्यूस टू पी अभी कराया था, और सीबीपी का मान पूछा है, तो सीबीपी ये एंगल हमसे पूछा है। प्यारे दोस्तों हिंदी में पढ़ लो।
कहता है ओ केंद्र वाले एक वृत्त में एबीसी एक चाप है, तो एबीसी एक चाप है जो वृत्त के केंद्र पर 110 का कोण बनाती है। जीवा एबी को बिंदु पी तक खींचा जाता है, तो सीबीपी का मान बताइए। बाकी लोग समझ गए होंगे कि आंसर क्या आएगा, फिर भी हम बताएंगे कि केंद्र पर बना हुआ कोण वृत्त पे बने हुए कोण का दो गुना, अगर ये 55 है तो ये 110, तो 110 का आधा 55, और अगर ये 55 है तो ये भी 55 ही हो जाएगा। क्यों? साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल देखें, ये चार बिंदु साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, तो आमने सामने के कोणों का सम 180 होगा। अगर तो ये 125 हो जाएगा, 125 55 180 होता है तो ये 55 हो जाएगा। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? 55 आएगा। बोलो हाँ। मोहब्बत से सीखिए, प्यार से जानिए। जी हाँ दोस्तों, मोहब्बत से सीखिए, प्यार से जानिए। 234 नंबर क्वेश्चन को हम लोग सीखेंगे मगर प्यार से। तो हर चीज धैर्य, संयम और विवेक के साथ आपको पढ़ाई जा रही है, जैसा कि आप स्वयं जानते हैं। बोलो हाँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दिया ना, चलिए। कहता है हमसे पी क्यू आर एस एक चक्रीय चतुर्भुज है, मतलब पी क्यू आर एस एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, हमें कोई आपत्ति नहीं, जिसे पी क्यू बराबर एक्स, क्यू आर इतना, आर एस इतना इतना। एक चीज समझो, ये प्रॉपर्टी हम पहले भी बता चुके हैं कि पी आर क्यू एस को समद्विभाजित करता है तो एक्स का मान क्या होगा। तो एक थ्योरम लगती है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल में, बहुत अच्छे से समझना। जैसे ये साइक्लिक, ये और ये कैसा बना लो, ऐसा बना लो। देखिए भाषा बड़ी मैटर करती है। कहता है हमसे पी क्यू आर एस एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, चक्रीय चतुर्भुज, जिसमें पी क्यू एक्स है, पी क्यू एक्स है, not a big deal, Q R 16.8 है, आर एस 14 है और पी एस 25.2 है। तो हमसे कहता है P Q, sorry, P R और क्यू एस को समद्विभाजित करती है, पी आर क्यू एस को समद्विभाजित, पी आर क्यू एस को समद्विभाजित करती है, मतलब ये कर रही है, मतलब ये रेखा गई है ना कि ये, पहले समझो ये रेखा समद्विभाजित कर रही है। यहां पर बहुत अच्छे से समझो, पी आर क्यूएस को बाइसेक्ट कर रही है, खुद को अपने आप को नहीं कर रही है। तो इसमें हम एक थ्योरम जानते हैं कि पीएस, भाई ये बाइसेक्ट किया तो बस इतना याद रखना, पी से एस, एस से आर, तो पीएस इंटू एस आर बराबर जो होगा वो पी क्यू इंटू क्यू आर के बराबर होगा। थ्योरम को बहुत अच्छे से समझना, यही गलती होती है और यही खतरा होता है। जो P से S है, भाई ये बाइसेक्ट ऐसे की, ये पी आर किया तो ये दो अलग हो गया, जब ये दो अलग हो गया तो इन दोनों का इंटू इन दोनों के इंटू के, ऐसे याद रखना कि भाई जब ये पी आर क्यू एस को टुकड़े कर रही है तो ऐसे लाइन जा रही है, तो इन दोनों का इंटू इन दोनों के इंटू के बराबर, सीधे याद कर लेना। तो पी एस की वैल्यू आएगी 25.2 इंटू फोर्टीन और ये 16.8 इंटू क्यू आर, क्यू आर की वैल्यू 16.8 और ये एक्स, पी एस एक्स हो गया, दिख रहा है ना। अब इसे काटना है, सर कैसे काटें? देखो दशमलव से दशमलव हटा दो, साफ साफ दिख रहा है कि 14 के पहाड़े में ये आता है 140 28 12 बार में, और 12 से ही जाएगा 12 दूनी 24 21 बार में। तो the value of x 21, the right answer of this question guys 21 आएगा। क्या आएगा? 21 is the right answer of this question. तो बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया गया है, ऐसा माना जा रहा है, और बहुत धैर्यपूर्वक एक्सप्लेन किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर आएगा वो आप समझ गए होंगे। बोलो बोलो, टेल टेल। चले तो 234 के बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ा जाएगा। 235 नंबर क्वेश्चन सभी लोग लगाइए धैर्यपूर्वक। 234 ही बताया था ना, एक सेकेंड, ठीक है। 235 नंबर क्वेश्चन धैर्यपूर्वक लगाइए। कहता है किसी वृत्त के चारों ओर चतुर्भुज एबीसीडी खींचा गया। कोई एक वृत्त है जिसके चारों ओर चतुर्भुज एबीसीडी खींचा गया, ठीक है, यहां ध्यान रखना कोई वृत्त के चारों ओर खींचा गया, तो ऐसे एक वृत्त बनाइए और ऐसा क्वेश्चन पढ़ा चुके हैं हम, ऐसे टच कीजिए।
जी हाँ, ऐसे कर लीजिए, कैसा भी कर लीजिए। किसी वृत्त के चारों ओर एक एबीसीडी खींचा गया जिसमें ए बी बराबर 8 है, तो ए बी सी डी आसान क्वेश्चन होता है। ए बी बराबर 8 उस टाइम प्रूव भी किया था हमने, बी सी बराबर 7 और सी डी बराबर 6। हमसे ए डी कहेगा, कहेगा ये भुजा बता दो। तो आप जानते हैं जो इन दोनों का योग होता है वही इन दोनों के योग के बराबर। अगर ये 7 है, ये 8 6 14 है, ये 7 है, तो ये भुजा 7 होगी। ठीक है, पहले भी हम प्रूव कर चुके हैं जैसा कि आप जानते हो, इसलिए डायरेक्ट आंसर। अगर कोई तकलीफ है कि नहीं मानना तो इस एक्सटर्नल पॉइंट से, मान लो ए वाले पॉइंट से, तो ये दोनों टेंजेंट ए हो गई, ये बी बी हो गई, ये सी सी हो गई और ये डी डी हो गई। देखा जाए आमने सामने ए बी सी डी, तो दोनों का योग बराबर हो गया, और ए बी सी डी आमने सामने दोनों का योग बराबर हो गया, तो योग दोनों के बराबर होने चाहिए। तो आशा है आप आंसर को समझ गए होंगे। चलिए 235 के बाद हम लोग सीखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। 236 नंबर क्वेश्चन स्वयं से बनाइए और कोशिश कीजिए आंसर निकालने की। हर चीज को वेल मैनर आपको सिखाया जाता है, ऐसा मेरा स्वयं का मानना है। तो 236 नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए। कहता है यदि एबीसी किसी वृत्त पर 3 बिंदु इस प्रकार है, मतलब वृत्त पर 3 बिंदु इस प्रकार है कि जीवा ए बी ए सी वृत्त के केंद्र ओ पर है, ए बी और ए सी वृत्त के केंद्र पर ओ पर इतने इतने का कोण आंतरित करता है। कहने का मतलब कुछ भी आप डायग्राम ऐसे करके बना लो, ये एबीसी, भाषा को समझना, ABC are the 3 points on the circle such that the angle subtended by the chord AB. Chord AB के द्वारा जो एंगल सबटेंड किया गया और AC द्वारा एट O, तो AB द्वारा ये एंगल और AC द्वारा ये, तो ये हमको दिए गए 110 और 130, नॉट ए बिग डील। फिर हमसे कहता है तो BAC बताइए। BAC बहुत आसानी से आप समझो, ये एंगल अगर हमें मालूम चल जाए तो आंसर, तो ये सेंटर पे है तो 360 होता है, ये 130, 120, सॉरी, 130, 11, मतलब 110, तो 240 हो गया। दैट्स वाई ये 120 हो गया, क्योंकि तीनों का जो सम होगा वो 360। अब केंद्र पर बना हुआ कोण वृत्त पे बने हुए कोण का 2 गुना और वृत्त पे बना हुआ कोण केंद्र पर बने हुए कोण का आधा, तो ये 60 हो जाएगा। तो हमसे कह रहा है बीएसी का मान बताइए, तो 60 is the right answer of this question. चलिए 236 के बाद आगे चलेंगे 237 नंबर क्वेश्चन। ये क्वेश्चन टफ नहीं है, आसान है। देखो आसान है पर ये अच्छा क्वेश्चन है। ये बिल्कुल आसान तब हो जाता है जब हमारी रेडाई दोनों में सेम हो, पर यहां रेडाई अलग-अलग है, इसलिए थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। बढ़िया से इसको नोट्स में शामिल करना और इसकी कैलकुलेशन समझना। अलग-अलग वैल्यू पर अलग-अलग कैलकुलेशन होती है, तो यहां पर जो रेडाई है दोनों की वो अलग है, दैट्स वाई यहां पर आपको चीजें समझना पड़ेगा। पहले समझो कि 7 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त एबीसी एक दूसरे को काटते हैं, उनके केंद्र के बीच की दूरी 10 है। देखो जब टच करते, पहले समझो, जब टच करते तो ये 7 कहलाता और ये 5, तो ये 12 कहलाता। पहले बोलो हाँ, टच करने पर दूरी दोनों केंद्र पे। अब टच नहीं कर रहे हैं, 12 से कम है 10, तो इसका मतलब एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे होंगे, काट रहे होंगे। क्या कर रहे होंगे? काट रहे होंगे ऐसे। तो ये हमें दिया गया है दोनों के सेंटर के बीच की दूरी ए बी, जो कि हमें कहता है 10 है, हमें कोई आपत्ति नहीं 10 से। पहले की रेडाई कितना है 7, तो ये चीज 7 है और दूसरे की रेडाई क्या है 5, दूसरे की रेडाई क्या है 5। बहुत अच्छे समझना, कहीं पर भी आपको टेंशन नहीं लगेगा। तो उनके केंद्रों के बीच की दूरी 10 है, तो उभयनिष्ठ भुजा ए बी की लंबाई ज्ञात कीजिए। उभयनिष्ठ सेंटर तो भुजा ओ बी, हम्म, दो वृत्त ए और बी पर एक दूसरे को काटते हैं। ओके, ये जो सेंटर है ये, ये ए बी नहीं है, ये ए बी, ठीक है, इस पे काट रहे हैं, ठीक है। ये चाहिए हमको सेंटर ओ वन और ओ टू ले लो, नॉट ए बिग डील। चीजों को समझो, हम जानते हैं कि कभी भी कॉर्ड है तो ये परपेंडिकुलर होगी, ये परपेंडिकुलर होगा, ये पूरा 10 तो इसको x मान लो और ये 10 माइनस एक्स हो गया। मैं मोटा मोटा कहता हूं ये दोनों में कॉमन है, बोलो हाँ। जब दोनों में ये चीज कॉमन है और जो ये होगा वही नीचे होगा, ये दोनों भी बराबर होंगे। कहने का सेंस आप बढ़िया समझो। अगर मैं पाइथागोरस से डी मान लेते हैं, अगर मैं पाइथागोरस लगाऊं तो 7 का square minus ten minus x का होल स्क्वायर, जो कि एडी के स्क्वायर के बराबर आएगा। और सेम चीज पाइथागोरस लगाऊं इसी में तो 5 का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर, तो दोनों में एडी स्क्वायर वैल्यू सेम। 7 का स्क्वायर उनचास माइनस पच्चीस, जिसे समाज 24 के नाम से जानता है। ये वैल्यू इधर ले आओ, ये वैल्यू इधर आ गई, 10 माइनस एक्स इधर आएगा तो खोल दो 100 एक्स स्क्वायर और खोल ही दो 20 एक्स माइनस का एक्स स्क्वायर। सीधी सी बात है, ये इधर आया तो दस का स्क्वायर सौ, एक्स स्क्वायर और बीस एक्स माइनस का एक्स, इसका इसका हैप्पी बर्थडे हो गया। तो ट्वेंटी एक्स बराबर सौ में से चौबीस जाएगा, छिहत्तर आएगा, तो एक्स बराबर कितना, चार से काटो, चार से ये जा रहा है शायद उन्नीस बार, उन्नीस सौ का छिहत्तर होता है, चार से ये पांच बार, मतलब उन्नीस बटा पांच द वैल्यू ऑफ एक्स, इसकी वैल्यू उन्नीस बटा पांच आ गई। अब पहले हमें ये एडी चाहिए, तो एडी चाहिए तो ये चीज हमें रफ करना पड़ेगा, इसमें पाइथागोरस लगा दो। तो पाइथागोरस में क्या, पांच का स्क्वायर माइनस उन्नीस बटा पांच का होल स्क्वायर, तब हमें एडी प्राप्त होगा। तो कोई बात नहीं, नॉट ए बिग डील। प्यारे दोस्तों, पांच का स्क्वायर पच्चीस, पांच का स्क्वायर पच्चीस यानी छह सौ पच्चीस माइनस उन्नीस का स्क्वायर तीन सौ इकसठ अपॉन पांच का स्क्वायर पच्चीस। हमें एडी अगर चाहिए तो ये स्क्वायर रूट में आ जाएगा। कहते पांच में से एक गया चार आएगा, बोलो हाँ, और ग्यारह में से छह गया पांच आएगा, और ये पांच में से तीन दो सौ चौवन हो गया, दो सौ चौवन अपॉन पच्चीस। अभी खतरा बना है, ठीक है। यहां तक आपको कोई आपत्ति नहीं हुई होगी कि सर हमें यहां कोई टेंशन है, ऐसा आप कह ही नहीं सकते, क्योंकि कैलकुलेशन पे हम वर्क करना सिखा देते हैं, जो कि किससे, प्यार से, ठीक है, जो कि कैसे, प्यार से। ऑप्शंस तो नीचे तो पांच आ रहा है, ऊपर का मैटर कर रहा है, हमारा तो यहां तक आया, ठीक है। दो सौ चौवन क्या छाछठ गुणे चार होता है, और नीचे से तो पांच आ गया, छाछठ गुणे चार, छह को चौबीस, चार दो हासिल, चौबीस दो छब्बीस, तो यहां कुछ मिस्टेक हुई है, डरना नहीं है। ओहो, यहां दो सौ चौसठ होगा, कैसे, पांच, हम्म, तो, तो और गड़बड़ हो गया, नहीं सही है, दो सौ चौसठ होगा। पांच में से एक गया चार आया, बारह में से छह गया छह आया, और पांच में से तीन गया दो, दो सौ चौसठ। तो ये हो जाएगा रूट के अंदर चार गुणे छाछठ अपॉन पांच, इसी को हम लोग लिख सकते हैं दो रूट के अंदर छाछठ बटा पांच। पर प्यारे दोस्तों एक बात को समझना बहुत अच्छे से कि जो वैल्यू एडी की होगी वही बीडी की होगी।
तभी तो हमें ए बी चाहिए, मतलब ए बी बराबर जो होगा वो टू ए डी के आएगा, राइट। तो इसी वैल्यू का डबल कर देना, four by five root sixty six is the right answer. इस क्वेश्चन का answer four by five root sixty six आएगा। पूरी कैलकुलेशन सही है। अच्छा ये पांच नहीं दिख रहा था आपको, ये नहीं दिख रहा होगा क्योंकि यहाँ लाइट पड़ रही है, अब दिख रहा होगा, अब भी नहीं दिख रहा होगा। तो यहाँ पांच ऐसे कर देते हैं, ठीक है, नीचे लिख दिया, ऊपर लाइट पड़ रही है तो वो दिख नहीं रहा है, ठीक है। एक बार कहो तो रिपीट कर देते हैं पूरी कैलकुलेशन को मोहब्बत से, तो फिर से बता देते हैं, नॉट ए बिग डील इस क्वेश्चन में, और इसको नोट्स में शामिल करना है, ठीक है। तो ये इसका आंसर है जो आपके सामने है, और बड़े प्यार से इसको हम फिर से देख लेंगे। प्यारे दोस्तों बहुत अच्छे समझना, ये एक सर्कल और एक ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ये ए और बी पर एक दूसरे को काट रहे हैं, और ये लाइन ऐसे आई जिसे आप O1 और O2, तो इसे हम कॉर्ड बोलेंगे। तो ये हमारा 90 90 90 90 जिसे डी बिंदु बोला, तो हम जान गए कि जो ए बी होगा वो टू टाइम्स होगा ए डी के। पहली बात तो ये हो गया, क्योंकि ये इक्वल बाइसेक्ट कर देते हैं दो बराबर भागों में। अब रेडियस हमें दी गई सात और एक दी गई है पांच, सात और पांच, और माना जा रहा है कि ये पूरी दूरी दस दी गई है, तो इसे x माना और इसे टेन माइनस एक्स माना। दोनों केस में एडी हमारा कॉमन होगा, तो इसमें हम पाइथागोरस लगा देंगे। कैसे? सेवन का square minus ten minus x का whole square is equal to AD का स्क्वायर, और जो कि फाइव का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। प्यारे दोस्तों अब यहां पर बढ़िया समझो, ये उनचास हो गया, ये पच्चीस, तो यानी चौबीस आया, ठीक है। इसको उधर भेज दो, हाँ इसको उधर भेज दो, तो जब ये खोलेंगे उधर तो सौ प्लस एक्स स्क्वायर माइनस का बीस एक्स हो गया, और ये माइनस का एक्स स्क्वायर, इसका इसका हैप्पी बर्थडे यानी कैंसिल हो गया। तो ट्वेंटी एक्स बराबर छिहत्तर के, तो एक्स बराबर उन्नीस बटा पांच। ये बात समझ गए होंगे। अब हम पाइथागोरस लगाएंगे, ये चीज हमारी उन्नीस बटा पांच आ गई। अब पाइथागोरस लगाओ तो ये एडी चाहिए, तो एडी जो चाहेंगे वो अंडर रूट में हो जाएगा किसका, पांच का स्क्वायर पच्चीस और नीचे उन्नीस बटा पांच का स्क्वायर, तो उन्नीस का स्क्वायर तीन सौ इकसठ, पांच का पच्चीस, तो छह सौ पच्चीस में से ये घटाओगे तो छह सौ पच्चीस में से तीन सौ इकसठ बटा पच्चीस, तो नीचे से तो एक बटा पांच बाहर ही आ जाएगा, और पांच में से एक गया चार आया, बारह में से छह आया दो सौ चौसठ, जो कि साफ साफ दिख रहा है चार का मल्टीपल है, तो इसे एक बटा पांच चार गुणे छाछठ में आएगा और दिख तो रहा ही होगा ये चीज। इसके बाद यहां लिख दे रहे, तो यहां से दो अपॉन रूट छाछठ और इसकी value four by five root sixty six आ गई। तो कहते हैं कॉन्सेप्ट इज द पावर, जो पढ़ेगा वही बढ़ेगा। तो आपने कॉन्सेप्ट सीख लिया ऐसा माना जाता है। बोलो हाँ कि सर हमने कॉन्सेप्ट को सीखा। तो बढ़िया से बताता हूं, ऐसा मेरा खुद का मानना है और डेली पढ़ना है, निरंतर पढ़ना है, कॉन्सेप्ट को समझना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सीखेगा इंडिया हमारे साथ मोहब्बत से। दो सौ सैंतीस के बाद दो सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन को जानेंगे। तो बस छह सात क्वेश्चन बताने, बड़े प्यार से बताएंगे, समय लगाएंगे हर एक क्वेश्चन में, जल्दबाजी नहीं करेंगे, ठीक है। आधे घंटे के अंदर हम लोग सब पढ़ लेंगे बड़े प्यार से। कहता है हमसे द कॉर्ड्स ए बी और C D of a circle intersect at E. दो जीवा हैं ए बी और सी डी, कैसे बनाइए? इन जनरल हम ऐसे बना लो, चाहे ए बी ऐसे लिख लो, जब ए बी ऐसे लिखा तो सी डी को ऐसे लिख लो, कैसे भी कर लो, वो आपकी मेहनत पे डिपेंड है। टू कॉर्ड्स हैं ए बी और C D of a circle intersect at E, एक दूसरे को ई पे काट रहे हैं। हमसे कह रहा है ए ई बराबर बारह के, बी ई बराबर किसके बीस पॉइंट टू फाइव के, सी ई बराबर देखो सी तीन के है, ये वैल्यू दी गई है। अच्छा थ्री टाइम्स डी ई के है, तो डी ई को एक्स ले लो तो ये थ्री एक्स हो जाएगा। ये बोला गया है, इस पे ध्यान देना होता है। अब हम जानते हैं इन दोनों का इंटू इन दोनों के इंटू के बराबर होता है, ये चीज हम जानते हैं। बोलो हाँ, जब जानते हो तो बारह गुणे बीस दशमलव टू पॉइंट फाइव और इन दोनों का इंटू तो थ्री एक्स स्क्वायर आ गया। तीन से ये चार बार गया, स्क्वायर रूट ले लो तो यहां से दो आएगा। ये कहते हैं पैंतालीस का होता है, मतलब फोर पॉइंट फाइव का, जो कि एक्स, तो एक्स बराबर नौ। अगर ये चीज नौ हो गई तो ये चीज सत्ताईस। अब हमसे पूछ क्या रहा है, इस पे भी फोकस करो। हमसे कहता है सीई की वैल्यू बताओ, तो सीई की वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्वेंटी सेवन हो जाएगी। सीई की जो वैल्यू होगी, सीई बोला गया मेरे भाई, सीई जो कि थ्री टाइम्स है डीई का, तो twenty seven is the right answer of this question. चलिए दो सौ अड़तीस के बाद दो सौ उनतालीस नंबर, बढ़िया से सीखेंगे, प्यार से जानेंगे और धीरे धीरे हम लोग पढ़ेंगे। दो सौ चवालीस तक कराएंगे, दो सौ उनतालीस नंबर है तो छह क्वेश्चन है, करेंगे।
कहता है हमसे एक वृत्त की दो जीवाएँ ए बी और सी डी को इस तरह बढ़ाया जाता है कि वृत्त के बाहर किसी बिंदु पर इंटरसेक्ट करता है। कहता है टू कॉर्ड्स ऑफ ए बी और C D of a circle are produced to intersect each other at a point P outside the of the circle. देखो आउटसाइड ऑफ द सर्कल, तो ए बी और पी बिंदु तक, ठीक है, किसको बढ़ाया गया, दो कॉर्ड ए बी और C D, this is the A B you know guys, और दिस इज द सी डी, क्योंकि बढ़ाया गया उसके हिसाब से चलते हैं, ठीक है। अब कहता है A B is equal to seven, not a big deal, this is the value of seven. BP, BP कह रहा फोर पॉइंट टू, तो दिस वैल्यू अभी दिखेगा बीपी फोर पॉइंट टू और पीडी टू पॉइंट एट, पीडी टू पॉइंट एट, और हमसे कह रहा है सीडी, तो this value is equal to x, CD की वैल्यू चाहिए ना, तो इसे आप क्या कह लो, एक्स कह लो। सब हमें चाहिए क्या, पीडी चाहिए कि सीडी चाहिए? दोस्तों कुछ नहीं, आपको बताया हुआ है कि पी से ए करना है, पी से बी करना है, और पी से सी करना है, और पी से डी करना है, ठीक है। ये बात माइंड में सेट कर लेना। तो पी से ए सात चार ग्यारह, eleven point two, P B four point two, P C, the value of P C, P D तो टू पॉइंट एट हो गया, पी सी की वैल्यू टू पॉइंट एट प्लस एक्स हो जाएगी, टू पॉइंट एट प्लस एक्स हो जाएगी। सर कैसे करें? देखो धैर्य रखोगे तो सब हो जाएगा। इससे ये पूरा का पूरा कटता है, आठ चौक बत्तीस, चार बार में चार का गुणा इसमें करो तो आठ हो गया, चार चौको सोलह हो गया, जो कि टू पॉइंट एट प्लस एक्स, तो एक्स बराबर चौदह। तो इसका जो सही आंसर आएगा बच्चा वो क्या आएगा, चौदह is the right answer of this question. तो इस क्वेश्चन का आंसर चौदह आ जाएगा। तो इजी है, इसमें कोई वो नहीं कि आपको दोबारा बताना पड़े। दो सौ चालीस नंबर लगाइए, मगर प्यार से खुद से ट्राई करिए। सबसे बड़ी बात, जो खुद से ट्राई करेगा वही आगे बढ़ेगा, ऐसा लोगों का कहना है। तो जरूर लगाइए और चीजों को सीखिए, हर चीज को सिखाया जाएगा मगर प्यार से। चलिए तो दो सौ चालीस नंबर को लगाएँगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को हुई होगी इस वाले में तो।
क्या कहता है 240, बढ़िया से पढ़ना, खतरा होता है इसमें। इसको बताने से पहले आपको एक प्रॉपर्टी बता दें जिससे आपको क्वेश्चन बड़ा आसानी से नजर भी आएगा कि अगर ये सेकंड यानी छेदक और ये टेंजेंट है और ये P से T है और ये AB है, तो कहते हैं PT का जो स्क्वायर होता है वो P से A और P से B के बराबर होता है। ये चीज है। टेंजेंट वाले क्वेश्चन अलग से भी होंगे पर बीच-बीच में आ जाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, बताएंगे। ये प्रॉपर्टी आपको अपने माइंड में बैठानी पड़ेगी तभी ये क्वेश्चन होगा जो बताने वाले हैं। बाकी उसमें खतरा है, ऐसा नहीं कि नहीं है, खतरा है, पर प्रॉपर्टी माइंड में सेट करो। कहता है त्रिभुज एबीसी में एबी एसी के बराबर है। यहां बस ये बोलने से खेला हो गया कि त्रिभुज एबीसी में एबी एसी के बराबर है, ये माइंड में बैठा लेना। फिर कहता है P से होकर खींचा गया वृत्त एसी को डी पर स्पर्श करता है। एसी को डी पर, P से खींचा गया वृत्त एसी को डी पर स्पर्श कर रहा है। पहले फिर से लाइन को समझो, बी से होकर खींचा गया वृत्त, सॉरी बी से होकर खींचा गया, केंद्र नहीं है, बी से होकर खींचा, तो खींचेंगे तो ऐसे ही, और डी पर स्पर्श कर रहा है, डी पर स्पर्श कर रहा है। यदि डी एसी का मध्य बिंदु है, मध्य बिंदु का सेंस क्या, जो ये वैल्यू होगी वही ये होगी। और अगर हमने क्या किया, पूरे वैल्यू को 2x मान लिया, भाई ए बी ए सी बराबर है तो ये भी x होगा, ये भी x होगा और ए बी हमारा 2x होगा, जिससे आपकी कैलकुलेशन आसान होगी, आपको ज्यादा समझ में आएगा, इसलिए हमने ऐसे कर दिया, ठीक है। हाँ, कहता है एपी बराबर द वैल्यू ऑफ एपी, तो पी कहीं पर आ रहा होगा, एबी को बिंदु पी पर काटता है, दिस इज द पी, और हमसे कहता है एपी हमारा 2.5 है, खेल गया हमारे साथ, तो हमसे कह रहा है एबी बता दो। प्यारे दोस्तों, डरना मना है, चीजों को सीखना पड़ेगा। एक चीज समझो, अगर मैं अपने इस प्रॉपर्टी के हिसाब से टेंजेंट की स्पर्श रेखा के हिसाब से खेलूं तो ये दो पॉइंट काट रहा है, कैसे? यहां दोनों में काट रहा है, पहले बोलो हाँ, अरे नहीं काटा तो लो कट गया, हाँ, ज्यादा है तो, और ये हमारी एज ए टेंजेंट हो जाएगी, और टेंजेंट है, इसे कोई नहीं रोक सकता, दिस इज द टेंजेंट। तो हम प्रॉपर्टी लगा सकते हैं कि एडी का स्क्वायर बराबर ए से पी और ए से बी, क्योंकि यहां पर ए एक्सटीरियर पॉइंट है। पहले बोलो हाँ, तो एडी तो हमारा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, एपी जो कि 2.5 है और एबी, एबी नहीं मालूम।
ए बी हमारा two x minus two point five हो जाएगा। देखिए कैलकुलेशन पे हमें ध्यान देना होगा, ठीक है, और चीजों को समझना होगा, चीजों को समझना होगा। ये बिल्कुल सही लिखा। अब अगर हम यहां x एज्यूम करें या कुछ करें तो कष्ट हो सकता है, पर यह भी तो हम जानते हैं कि अगर एडी तो एक्स स्क्वायर है, ये 2.5 है, तो एबी की वैल्यू यहां से 2x भी तो है, तो हम इस वैल्यू के स्थान पर 2x का इस, ओहो ये तो रखना ही नहीं था, 2x ही रखना था भाई, ये पूरा एबी लिखना था। ओह सही था, पहले भी सही था, वही मैं सोचूं, बस खेल जाओ मेरे भाई। क्या कि सर x बराबर आ गया 5, x बराबर 5। अब हमसे कहता है कि Prakash sir ए बी का मान बताओ, तो ए बी क्या होगा, 2x हो जाएगा, 10 आंसर हो जाएगा। बच्चों को कष्ट हुआ, एक बार फिर से समझो कितना आंसर आएगा, 10। कोई मेहनत नहीं है, चीजों को समझना। देखो हम ऐसे देखें और ये टेंजेंट, तो हमने देखा कि एडी का स्क्वायर बराबर ए से पी की ओर जाएगा, ए से बी की ओर, इसकी वैल्यू 2.5, यहां से ए बी देखो जो कि 2x है, और इसको देखोगे एडी तो एक्स स्क्वायर, क्योंकि हमसे कह रहा है कि ए बी ए सी के बराबर भी तो है, तो यहां से हमें x बराबर 5 प्राप्त हुआ, हमसे कह रहा है ए बी तो 10 आंसर। इससे प्यारा तरीका होता ही नहीं है, ये माइंड में सेट कीजिए कि होता ही नहीं है, ठीक है। 240 के बाद 241 नंबर स्वयं से ट्राई कीजिए और पूछता है भारत कि क्या आंसर आएगा। जी हां दोस्तों, पूछता है भारत कि क्या आंसर आएगा। हर चीज को मोहब्बत से सीखेंगे। कहता है एबीसीडी एक चक्रीय चतुर्भुज है, यानी साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। भाषा समझना, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो हमने बताया था कैसा भी कर लो, आ, ऐसे एक सर्कल बनाओ और कैसे भी चिपका दो, कैसे भी आपके जैसे तिरछा तिरछा जैसे, तो A B C D this is the cyclic quadrilateral. भाषा पढ़ेंगे बाद में, अभी तो ऐसे लिखेंगे। फिर हमसे कहता है ए बी बराबर 16.5 है, the value of A B 16.5, B C की वैल्यू एक्स है, this value is equal to x है, और सी डी की वैल्यू 11 है, सी डी की वैल्यू 11 है, और एडी 19.8 है, नॉट ए बिग डील। फिर कहता है एसी बीडी को ओ पर प्रतिच्छेदित करता है। देखो एसी किसको कर रहा है, बीडी को ओ पर द्विभाजित करता है, एसी करता है इसको। तो हमने थोड़ी देर पहले बताया था कि ये प्रतिभाजित कर रहा है तो इन दोनों का गुणा, इन दोनों के गुणा, ये प्रॉपर्टी है, थ्योरम होती है। तो एडी ये बिल्कुल रट के बैठना, शायद तीन चार क्वेश्चन हो गए अभी तक के सारे सेशन में। तो एडी जो कि 19.8 है, डीसी 11 है, एबी 16.5 है और ये एक्स क्या टू पी टू। कहते हैं दशमलव से दशमलव हटाओ, 11 से ये 15 बार में गया, बोलो हाँ, और एक सौ अट्ठानवे बटा पंद्रह भाग दे लेना, 3 से पहले काट दो, कुछ पॉइंट वॉइंट में आ रहा है कि नहीं आ रहा, बिल्कुल ऐसा कर लो, दिमाग लगाओ, नहीं ना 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 काट ही लो, 3 से काटो, 3 से ये 5 बार में गया, 3 से छत्तीस अठारह सिक्सटी सिक्स, 5 से भाग दोगे तेरह दूनी छब्बीस, थर्टीन पॉइंट टू। तो जो x की वैल्यू आएगी वो 13.2 आएगी। कितनी आएगी? 13.2 आएगी। बोलो हाँ कि हम सही हैं। चीजों को समझना होगा, प्यार से सीखना होगा प्यारे दोस्तों। चलिए 242 नंबर, ये एक कैलकुलेटिव क्वेश्चन है, इजी है, हिंदी इंग्लिश में कोई दिक्कत नहीं होगी, पर कैलकुलेटिव है, बस ये है इजी, आप आज भी लगा चुके हो ऐसा क्वेश्चन। बस इसमें क्या है कि आपको एक कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, कैलकुलेटिव क्वेश्चन है। आप पहले तो कहो तो मैं इंग्लिश से ही कर लूं। कहता है डायमीटर ए बी और A B of a circle with centre O. देखो एक सर्कल है और डायामीटर ए बी है और with centre O according to the question is produced to point P, इसे बढ़ाया गया पॉइंट पी तक। कहता है सच दैट जिससे कि पीओ बराबर 16.8, देखो पीओ बराबर दिस वैल्यू 16.8। फिर हमसे कहता है P Q R is a second, देखो P Q R, P Q R तो सेकंड है, तो ऐसे जाएगा P Q R, P Q R और ये पी क्यू आर सेकंड है, मतलब छेदक है जो बताया था पहले भी। और पी क्यू बराबर 12 के।
पी क्यू बराबर 12 के और पी आर 19.2, तो घटा दो 12 में, ए, 19.2 में 12 घटा दो, 7.2 आ जाएगा। तो हमसे कहता है द लेंथ ऑफ ए बी, हमें ए बी की लंबाई ज्ञात करना है। देखो इसमें है तो यही प्रॉपर्टी भाई, वैसे तो आप देखो जो डायामीटर भी होता है सबसे बड़ी जीवा होता है, तो प्रॉपर्टी तो वही लगाएंगे भाई। डायामीटर क्या होता है कि अगर आपसे पूछे कि सबसे बड़ी डायामीटर क्या होता है, तो जो लाइन केंद्र से हमारी गुजरती है, नहीं कहे कि किसी वृत्त में सबसे बड़ी जीवा कहां से जाती है और उसे क्या कहते हैं, तो किसी भी वृत्त में सबसे बड़ी जीवा यानी कॉर्ड हमारा डायामीटर जो कि केंद्र से गुजरता है, जो कि व्यास होता है केंद्र से। तो जो प्रॉपर्टी यहां से नहीं लगाई थी, पी से ए, पी से बी, पी से सी, पी से डी, बस वही प्रॉपर्टी लगनी है कि P, P A into P B ऐसे करके, बस और कुछ नहीं। तो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ना ही टफ है। हिंदी आप पढ़ लें आराम से, बना रहेगा। ऊपर की कैलकुलेशन भाई देखो कैलकुलेशन तो करना पड़ेगा, इसमें कोई वो नहीं है। हमें ए बी चाहिए, हम प्यार से निकाल देंगे। देखो कैसे, सीधी सी बात, ये दोनों बराबर होंगे। अगर ये x होगा, पहले समझो ये x होगा तो ये भी x होगा, तो यहां से दूरी देखी जाए तो 16.8 माइनस एक्स, पहली बात तो ये। और हम ये भी जानते हैं कि ये दोनों बराबर होंगे, ये दोनों वैल्यू मतलब जो ये होगा वही ये होगा, जानते हैं ना। अब देखो प्रॉपर्टी अगर लगाएं तो P से Q 12 और P से R जो कि 19.2, क्योंकि दोनों का योग, यहां से P से, P से B, P से B लगाओगे तो ये तो हमने ऐसे आ, पूरा नहीं है ना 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 ना, ये वैल्यू P से B लगाओगे तो ये 16.8 माइनस एक्स हो जाएगा, क्योंकि ये वैल्यू पूरी की पूरी 16.8 है, ये x है तो 16.8 हो जाएगा, 16.8 माइनस एक्स हो जाएगा। और P से A की ओर जाओगे तो पूरा जुड़ जाएगा 16.8 प्लस एक्स, तो ये 16.8 प्लस एक्स हो जाएगा। देखिए कैलकुलेशन होनी होनी है, अब चीजों को बड़े पेशेंस से आपको समझना है, ठीक है। तो करते हैं भैया कैलकुलेशन तो हम ही करेंगे, पड़ोसी करने आएगा नहीं। बोलो हाँ कराया जाए भाई कैलकुलेशन। देखो 168 का स्क्वायर हो जाएगा, 168.8 का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर।
और इसका भाई इंटू कर लो भाई, बारह दूनी चौबीस, दुई हासिल, बारह नौया एक सौ आठ, एक सौ आठ दो दस, ग्यारह हासिल, बारह ग्यारह तेईस, दशमलव यहां लगेगा, बस ये चीज याद रखना, ठीक है। और ये अब कैलकुलेशन है, मैं आपको, आप यूट्यूब में सर्च करना स्क्वायर Prakash sir मैथ मेथड, तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा स्क्वायर निकालने की टेक्निक। आठ का स्क्वायर चौसठ होता है, सोलह का दो सौ छप्पन यानी मोदी जी। अब सोलह अट्ठे हम गुणा करते हैं, वहां हमने सिखाया है, और गुणा दो, तो ये तो दो सौ छप्पन ही आएगा। अगर यहाँ एक डिजिट है तो एक डिजिट छोड़कर दो सौ छप्पन लिखोगे और जोड़ दोगे, तो चार ऐसे दो छह पांच ग्यारह एक बारह हो गया, पच्चीस छब्बीस सत्ताईस एक अट्ठाईस, अट्ठाईस दो सौ चवालीस, अट्ठाईस दो सौ चवालीस इसका स्क्वायर होगा। ये टेक्नोलॉजी है, हाईटेक जिसे कहते हैं। आप यूट्यूब में सर्च करना स्क्वायर, आगे लिखना Prakash sir math, तो एक से लेकर दस हजार तक के स्क्वायर का मेथड बताया हुआ है। वन सिक्स एट का स्क्वायर, तो तुमको करना क्या है, आठ का स्क्वायर चौसठ होता है, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन होता है। पहले बोलो हाँ, फिर करते क्या है कि इसका इसका गुणा करेंगे दो सौ छप्पन आएगा। अगर यहाँ एक डिजिट लिए तो एक डिजिट छोड़कर दो सौ छप्पन लिख देंगे, अगर दो डिजिट ली होती तो दो डिजिट लेके दो सौ छप्पन कर देते, ठीक है। वहां पर अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो इसका जो स्क्वायर हमने निकाल लिया वो two eight two point two four निकाला, माइनस का एक्स स्क्वायर। अभी खतरा है, अंधी नहीं चलेगी किसी भी टीचर की, कोई भी। दिस वैल्यू, अब एक चीज समझो, एक्स स्क्वायर इधर आ गया, ये चालीस पैसे हैं एक तरीके से, इसमें आके घटाओ दो सौ बयासी माइनस चौबीस माइनस दो सौ तीस पॉइंट फोर, तो चार तो ऐसे आएगा, बारह में से चार गया आठ आया, अब यहां ग्यारह तो एक ही आएगा, और यहां से कोई हासिल नहीं, आठ ये पांच आएगा, हाँ, तो एक्स स्क्वायर बराबर इक्यावन पॉइंट एट फोर, कितना आया मेरे प्यारे दोस्तों, इक्यावन पॉइंट एट फोर। अब आपको ये मालूम होना चाहिए ये किसका स्क्वायर होगा, इक्यावन पॉइंट एट फोर। तो अब यहां हमें स्क्वायर रूट भी निकालना पड़ेगा। स्क्वायर रूट का ये भी आप यूट्यूब में Prakash sir math करके सर्च करना। लास्ट की सिंगल डिजिट चार, जो कि दो और वैसे देखा जाए मुझे लग रहा है बहत्तर का होगा फिलहाल, तब भी दो और आठ का स्क्वायर इक्यावन, क्योंकि उनचास सौ के ऊपर है ना, और ज्यादा नहीं, चौरासी तो दो का स्क्वायर में आता है, ये सात और ये अठहत्तर, तो बीच में आया पचहत्तर, पचहत्तर के स्क्वायर पांच का पच्चीस और इसके बाद आठ, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन से इक्यावन कम होता है यानी बहत्तर, एक्स बराबर हो जाएगा सेवन पॉइंट टू का स्क्वायर, सेवन पॉइंट टू। अब हमसे कहता क्या है उसको समझो, हमसे कहता है डायमीटर बताओ इसकी वैल्यू, तो एक्स एक्स टू एक्स हो गया, तो सेवन पॉइंट टू का डबल 14.4 इस क्वेश्चन में दम तो नहीं थी, बिल्कुल भी, बिल्कुल दम नहीं थी, बट टाइम टेकन यानी कैलकुलेटिव था, यानी जो यहाँ वैल्यू रख दी गई थी हम अंधी वे में उन वैल्यू से आंसर नहीं निकाल सकते थे कि ऑप्शन से चेक करें, समय बर्बाद करें, तो हमें कॉन्सेप्ट को सीखना पड़ेगा, ऐसा माना जाता है। तो ये पूरी कैलकुलेशन की है, एक बार स्क्वायर रूट, एक बार स्क्वायर, ये हमें करना पड़ेगा और तभी आंसर आएगा। बोलो हाँ। चले तो दो क्वेश्चन बचे हैं, प्यार से सीखेंगे, मोहब्बत जानेंगे, इसको दोबारा देख लेना। 243 नंबर सभी लोग सॉल्व करो मगर प्यार से। 243 नंबर क्वेश्चन सभी लोग सॉल्व करो मगर प्यार से, मोहब्बत से और चीजों को सीखो। चले आंसर बताएंगे तभी आप सीखेंगे। और अंतिम क्वेश्चन क्या, ये भी अच्छा है, अंतिम क्वेश्चन भी अच्छा है, बढ़िया से उन दोनों क्वेश्चन को हम लोग सीखेंगे बस, और प्यार से सीखेंगे दोनों क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो एक दिन बढ़ेगा, माना ऐसा जाता है। कहता है एबीसीडी एक चक्रीय चतुर्भुज। देखिए यहां क्या बोला, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। तो कुछ भी बना लो, मैंने पहले बताया साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल जब भी बोले आप कैसे भी डंडी खींच दो, ऐसे ऐसे, ये बन गया साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। नामकरण एबीसीडी, हमने एबीसीडी ऐसे कर दिया। फिर कहता है जिसमें भुजा एडी और बीसी को बिंदु पी पर मिलाने के लिए आगे बढ़ाया गया। भुजा देखो एडी और बीसी को, एडी और बीसी हमारा पता नहीं कहां मिलेगा जाके, भाई डायग्राम तो हमने खतरनाक बनाया, ठीक है, पर कहां मिलेगा ये नहीं, तो ऐसे कर लूं, ये दूरी जाके मिलेगा हमारे में, ऐसे दिख रहा है ना, मिला दिया, आप समझ गए ना। अब बन गया तो उसे हम रख नहीं, रफ नहीं करेंगे, जो बन गया सो बन गया, समझदार है। और क्या, अब कह दो सर सीधी लाइन नहीं जा रही है, तो लो भैया सीधी बना देते हैं, कल को तुम धरने में ना बैठ जाओ कि सर आपका तो मतलब सीधा नहीं जा रहा उसमें कैसे मिला दे रहे हो। देखो देखिए ऐसे सीधा मिलाया जाता है, आप देखिए साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल भी बना दिया, लो सीधा भी मिला दिया। अब, अब ना कहना <laughs> ए बी सी डी, लो अब तो सीधा लग रहा है कि नहीं लग रहा भाई। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल तो क्या ये क्वाड्रिलेटरल नहीं है, ए बी सी डी। अब कह रहा है इसको बढ़ाया गया तो ये सीधे ही जाएगा बढ़ाने पर, और कहीं काटेगा भी तो फिर ऐसे बना दो, मिलाने पर आगे जाके पी पर मिलते हैं। तथा भुजा डीसी और एबी को भी देखो, यहां पर आप डीसी और एबी को भी आगे बढ़ाए जाने पर क्यू पर मिलते हैं।
अब अगर हम यहां डीसी और एबी को ले जाएं तो ये तो हमारे में तो कहीं नहीं मिलेंगे फिर से, क्योंकि मैं जानबूझकर ऐसा डायग्राम बार बार बना रहा हूं जिससे आप सीखो कि भैया ये क्या हो रहा है, समझ गए। तो यहां पर भी नहीं मिले तो फिर से रब करें, भाई कहां से मिला दें। तो अब हमें और सावधानी रखनी पड़ेगी कि दोनों को मिलाना ही मिलाना है, मतलब ऐसे बनाना है कि दोनों मिले। पहले देखो थोड़ा सा तिरछा अर्छा करके सेट करके ही बनेगा, ठीक है। ए बी बिना तिरछा किए नहीं बन सकता, आप भी समझ रहे होंगे। सी और डी, आप समझ गए, आप कर लेना, सीधी ही है, खत्म बात। अब नहीं बनना है हमसे तो क्या करें, ठीक है, ठीक है, सब ठीक है, क्या करें, आगे बढ़ाए। पी और पी और क्यू पर, ठीक है, डायग्राम बना लो। फिर हमसे कहता है angle A 60 degree, angle A 60 degree, angle A 60 degree, A B C बहत्तर, A B C, A B C बहत्तर, तो हमसे कह रहा है एंगल डीपीसी माइनस, टफ नहीं है क्वेश्चन, क्वेश्चन में बिल्कुल दम नहीं है, सारा खेल आप एक दो बार डायग्राम बनाएंगे ऑटोमेटिक समझ जाएंगे, ठीक है। तो डीपीसी और इसका अंतर चाहिए, समझे नहीं, किसका चाहिए, डीपीसी ये वाला एंगल और बीक्यूसी ये वाला एंगल, कुछ नहीं करना। देखो ये एक साइक्लिक क्वाड्रेंट, चक्रीय चतुर्भुज, आमने सामने के कोणों का सम 180 होता है, सभी जानते हैं। पहले बोलो हाँ, ये 60 है, ये 60 है, तो ये 120 हो जाएगा, और ये 72 है तो ये जो एंगल आएगा 108 हो जाएगा। पहली बात तो ये, और ये 60 ये 72, तो ये आप जानते हैं कि इसमें 30 की कमी है, इसमें 18 की, 30 18 यानी ये 48, क्योंकि ये एक ट्रायंगल बन जाएगा, ये पी ए बी ट्रायंगल है। अब हमारा डायग्राम आप समझ रहे हो हल्का तिरछा ही है, ठीक है, समझ गए। और जब हम इसमें देखें ये 108 ये 60 तो 168 हो गया, तो 12 ये हो जाएगा, क्योंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का सम 180। और हमसे कह रहा है इन दोनों का अंतर बता दो, तो 36 इज द राइट आंसर। तो इस क्वेश्चन का आंसर 36 आएगा। जी हां दोस्तों, मगर प्यार से, मोहब्बत से। और अब अंतिम क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, ये समझ गए होंगे। चलिए अंतिम क्वेश्चन, बढ़िया क्वेश्चन है, किताब से हटकर बताएंगे, ठीक है। आने वाले समय में जो किताब की थ्योरम है उसी हिसाब से आपको हम पढ़ा देंगे, पर अभी हम क्या है कि थ्योरम वेरम सब हम बोर्डे में प्रूव कर डालेंगे और अपने हिसाब से हम आंसर निकाल देंगे, समझ रहे हो। तो बढ़िया समझना, हटकर कहता है हमसे टू कॉर्ड्स ए बी और C D of a circle with centre O intersect each each other at O. देखो दो कॉर्ड बोला गया, तो जैसे हम बता रहे हैं उसको समझना, बढ़िया से बताएंगे, थोड़ा बड़ा करके। ए बी सी डी, भाई ए से बी, सी से डी या सी से डी ऐसे कर लो, वो आपके डिपेंड है, पर उसी हिसाब से मेहनत लगेगी। तो ओ केंद्र वाले एक वृत्त की जीवा ए बी और सी डी बिंदु पी पर एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं, यहां पर काट रहे हैं। हमसे कहता है एपीसी 95, एपीसी दिस वैल्यू 95, तो ये पी हम यहां बना दे रहे हैं, थोड़ा सा सही लगेगा, ये 95। और हमसे कह रहा है एओडी सेंटर ओ है, एओडी ये एंगल 110 यहां बोला गया। हमसे कह रहा बीओसी बता दो, बीओसी, वैसे तो ये प्रॉपर्टी ही होती है बच्चा, ठीक है, कि हमें ये एंगल चाहिए, ठीक है, तो निकालेंगे भाई, हम तो सारा सारा सॉल्व करेंगे, ठीक है। कहते हैं इन दोनों का योग का आधा नहीं, आधा नहीं, नहीं, चलो हम बताते हैं। ये एंगल चाहिए बीओसी। आपको हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ाया था शंकर जी के मनके से डमरू वाला। अगर ये केंद्र है, देखिए हम पूरा प्रूव करेंगे, और ये वृत्त है, अगर ये थीटा है तो ये टू थीटा होगा, ये आप जानते हो। अब सर यहां पर कहां शंकर जी का मन का और दुनिया मन का आप दिमाग लगाए बैठे हो, भैया हम तो बहुत दिमाग लगाएंगे, अभी तुम देखते जाओ, ठीक है, अभी आप देखते जाओ।
इस सेंटर को थोड़ा सा नीचे करते तो ज्यादा अच्छा लगता, क्योंकि ऊपर तो साफ साफ दिख रहा है कि 180 होगा। आ, रुक जाओ, डायग्राम सही है पर ये स्ट्रेट ज्यादा हो गया। स्ट्रेट में लगता है कि वो एंगल 180 होगा तो फिर बच्चों को कंफ्यूजन आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा एक बार समझना, स्ट्रेट नहीं रखना, थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं। देखिए सारा खेल डायग्राम अच्छा होगा तो ज्यादा समझ में आएगा, इसलिए चलो सी डी ऐसे ही रखते हैं, यहां कर लेते हैं ऐसे, नहीं थोड़ा सा और नीचे कर लेते हैं, थोड़ा अच्छा दिखे ना इसलिए। हाँ, वरना आप मालूम है सीधी लाइन होती तो आपको सर 180 है, इसलिए। तो एपीसी ए पी सी 95, ये एंगल 95 दिया गया। एओडी ए ओ डी ये हमें 110 दिया गया। हमसे बीओसी पूछा गया, ये एंगल पूछा गया। अब हम आपको बढ़िया से बताएंगे। तो सर आप करने क्या वाले हो, सबसे बड़ा खेल। एक चीज समझो, हमने ये ऐसे लाइन बना दी, एक्स्ट्रा लाइन, हमने ऐसे एक एक्स्ट्रा लाइन बनाई, और अगर हमने इस एंगल को एंगल एक्स घोषित, एक्स बाई टू घोषित कर दिया तो ये एक्स हो जाएगा। क्यों? वृत्त पे और ये केंद्र पर। भाई आप तो देखो ना, केंद्र पर बना हुआ कोण, तो केंद्र इधर से और वृत्त पे ये, तो इसका ये आधा होगा, आप समझ ही रहे होगे। तो ये एक्स है तो ये एक्स बाई टू हो जाएगा। पहली बात, पहली बात कि सर हम आपकी ये वाली प्रॉपर्टी समझ गए, ये वाली प्रॉपर्टी आप समझ गए। अब दूसरी प्रॉपर्टी शंकर जी के मनके से जो डमरू निकला था वो प्रॉपर्टी हम लगाएंगे। अब सर शंकर जी के मनके से डमरू कैसे निकला, इसको भी हम समझेंगे, इसको भी हम समझेंगे। या ऐसा कर लो, यहां तक ठीक है, अगर ये एंगल हमने y बाई टू माना तो ये y हो जाएगा। अब सर ये कैसे, देखो ऐसे, अब ये आपको बढ़िया से समझ में आएगा।
कुछ दिख रहा है? अगर ये y by two है तो ये y हो जाएगा, क्योंकि ये केंद्र और ये वृत्त कुछ ऐसे जाता है, समझ गए। ये मेन प्रॉपर्टी है शंकर जी के मनके वाला, जो हमने आपको ऐसे करके सिखाया था। मतलब मनके क्या, वो अपनी एक लाइन हो गई कि अगर ये थीटा है और आपको ये एंगल चाहिए तो टू थीटा, पर ये चीज कभी ऐसे बन जाए, ऐसे बन जाए तो ये थीटा, ये थीटा, क्योंकि सेम वृत्ताखंड में है तो ये थीटा तो ये टू थीटा। तो ये चीज बच्चों को नहीं याद रहता, बच्चे ऐसे ऐसे सीधा सीधा, अगर अब तिरछा हो जाए तो कौन जिम्मेदार है, ऐसे चला जाए तो ये टू थीटा तो ये थीटा होगा कि नहीं होगा। तो ये हमारा एक स्पेशल प्रॉपर्टी वे में बनता है। ये समझ डाला तो लाइफ झिंगा लाला अब हो गया। क्यों? इन दोनों का एक्सटीरियर एंगल ये पी वाला होगा भाई, इन दोनों का योग ये बाहर के बराबर होगा, इन दोनों का योग भाई कोई ट्रायंगल ऐसे बन रहा है, अब ये एंगल ये एंगल तो इसके बराबर होता था कि नहीं, तो जो पी की वैल्यू आएगी, समझो, क्योंकि मैं किताब वाला सोल्यूशन नहीं बता रहा हूं, तो इन दोनों का योग इसके बराबर यानी x by two y by two ninety five के। आने वाले समय में ऐसे क्वेश्चन बहुत आएंगे। पहली बात तो ये हो गई कि सर ये चीज हम समझ गए। दूसरी बात को समझो, दूसरी बात को ये चीज समझ गए, समझ गए, तो इन दोनों का योग आ गया कितना, 190 आ गया। अब ये सेंटर है तो सारे कोणों का सम हमारा कितना होगा, सारे कोणों का सम 360 होगा। तो ऊपर वाला देखो x है, ये वाला 110 है, ये वाला y है, और ये वाला हमें चाहिए BOC 360 होगा। तो इन दोनों का सम तो एक सौ, एक सौ नब्बे है और ये 110 है तो 360 हो गया, 300 हो गया भाई, 190 और 110 तो 300 घटा दो इसमें, तो BOC का जो मान आएगा वो 60 आएगा। The right answer of this question guys 60 आएगा। कितना आएगा, 60 आएगा। तो ये चीज आपको याद रखना है, बढ़िया से मोहब्बत से याद रखना है। इसका आंसर क्या आएगा, 60 आएगा। समझ गए कि नहीं समझ गए? चलिए थोड़ा सा और इसमें हम आपको बता दें कि अगर आपको डायरेक्ट करना है, डायरेक्ट कि सर हम नहीं, तो फिर आपको एक प्रॉपर्टी याद ही कर लेनी होगी। क्या हमें डायरेक्ट अगर करना है तो चीजों को समझना होगा। सेम पैटर्न में कई बनते हैं डायग्राम, अभी हम इसी को ही लेके चलेंगे जो हमने इस पे बनाया। हम्म, अच्छा, कॉर्ड हमने ये ए बी लिया है, और सी यहां लिखा है, डी यहां लिखा है। देखिए अलग अलग चीज से अलग अलग बनते हैं, इसलिए हमें वैल्यू वही लेनी पड़ेगी। ये पी लिया। एक चीज समझना, फिर हमसे कह रहा है ये ऐसे मिला और ये ऐसे मिला, ये एंगल हमने माना अल्फा है, ये बीटा है, याद रखना, और ये थीटा है, अल्फा बीटा और थीटा। तो कहते हैं जो आपको याद करना है कि अल्फा प्लस बीटा का योग का आधा थीटा के बराबर होता है, ये आपको तैयार रखना है, तो आपका आंसर हमेशा जल्दी निकलेगा। अब यहां अल्फा हमें 110, आने वाले समय में सब बताएंगे आपको, ये सारी प्रॉपर्टी बढ़िया से रटवाएंगे और बिना रटे काम नहीं चलता। तो ये अल्फा बराबर 110 है और ये हमें पिचानवे दिया गया, ना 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 ये थीटा होगा, sorry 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 sorry, ये दोनों आमने सामने के थीटा होते हैं। ये हमें पिचानवे दिया गया, ठीक है, ये हमें पिचानवे दिया गया, तो जो थीटा आएगा बच्चा वो पिचासी आएगा, क्योंकि स्ट्रेट लाइन है, दोनों का सम 180 होगा। तो ये हमारा पिचासी आ गया और ये बीटा, मतलब 110 बीटा बाई टू पिचासी, तो पिचासी दूना 170 माइनस 110, तो बीटा बराबर 60। तो इसका आंसर 60 डिग्री फिर हम डायरेक्ट लिख आएंगे। तो ये आपकी मेहनत पे डिपेंड करेगा कि क्या होगा और क्या नहीं होगा, ठीक है। इसी सारी चीजों को हम एक बार और एक्सप्लेन कर देते हैं, 2-3 मिनट और लगाएंगे बस, जिससे आपके माइंड में ये सब बैठ जाए। पहला जो हमने किया वो एक तरीके से थ्योरम ही प्रूव कर डाली, जो कि हमने डायरेक्ट नहीं किया, करके ही दिखा दिया। एक एक शब्दों को समझना अब ज्यादा समझ में आएगा, क्योंकि अच्छे क्वेश्चन में हमें समय देना पड़ता है, मोहब्बत लगता है। देखो ये एक सर्कल है जिसका केंद्र ओ है, हमसे कहता है जीवा, हमने दो जीवा बना ली, ए बी और सी डी, ऐसे करके जीवा बना ली। उसके बाद हमसे कहता है एक दूसरे को पी पे काटता है, हमसे कहता है ए पी सी इसकी वैल्यू 95 है, इसकी वैल्यू 95 है, और हमसे कहता है ए ओ डी, ए ओ डी 110 है। अब हमसे कहता है कि ये हमें बता दो, मतलब ये एंगल हमें चाहिए, ऐसा बोला गया। धैर्य रखो, हम इसको प्रूव करके ही बताएंगे। देखो ये चीज हमें कैसे निकालनी है उस पे ध्यान देना होता है। हमने क्या किया, इसको ऐसे पहले डेरिवेशन समझना, जैसे बताया गया था शुरुआत में, ये हमने ऐसे बना दिया। अगर हमने ये एंगल, ये और इसको देखा, इसको अगर मैंने इस एंगल को x माना तो ये x बाई टू हो जाएगा। क्यों? क्योंकि केंद्र पर बना हुआ कोण वृत्त पे बने हुए कोण का दो गुना होता है, फर्स्ट प्रॉपर्टी। दूसरा हमने बताया कि अगर ये एंगल और ये, अगर इसको हमने y लिया है तो ये y बाई टू हो जाएगा। ये कैसे? बस आपको मेन मोटो ये, ये वाला चीज आपको दिमाग में बैठाना पड़ेगा कि ये y तो ये y two, y by two, ये भी वही है कि केंद्र पर बना हुआ कोण वृत्त पे बने हुए कोण का दो गुना होता है। बस इतनी ही प्रॉपर्टी और कुछ नहीं। अब पहला क्या, इन दोनों का योग इस पिचानवे के बराबर, इन दोनों का योग इस पिचानवे के बराबर, इन दोनों का योग इस पिचानवे के बराबर, मतलब x by two plus y by two ninety five के बराबर। दूसरा समझो भाई, इन दोनों का योग इस पिचानवे के बराबर हो गया, मोटा मोटा हिसाब। और भाई एक्सटीरियर है ना, इन दोनों का योग इसके बराबर, और ये सेंटर है तो ये सारे पॉइंटों का योग हमारा एक सौ अस्सी, ए, तीन सौ साठ होगा, मतलब एक सौ दस एक्स प्लस वाई और बीटा तीन सौ साठ। तो देखा जाए ये जो एक्स वाई है, ये एक्स वाई तो पिचानवे गुणा दो तो हमारा आ जाएगा एक सौ नब्बे, तो ये तो तीन सौ हो गया, इसमें घटा दोगे तो बीटा साठ आ जाएगा, तो बीटा साठ हो गया। और अगर आप और एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो आप प्रॉपर्टी को रटो ना कि दो जीवाएँ हैं ए बी और सी डी, एक दूसरे को पी पर काट रहे हैं, ये सेंटर है, ऐसे ऐसे ऐसे, अगर ये अल्फा है ये बीटा है और हमसे ये थीटा थीटा पूछा जाए, ये एंगल थीटा थीटा मतलब रटना ये होता है, तो हमें याद होना चाहिए कि alpha plus beta by two बराबर थीटा के होता है, ये आपको रटना है। और जब ये थ्योरम होती है बच्चा, ठीक है, प्रूफ भी यही है, जैसे अभी इसका डेरिवेशन किया वैसे ही इसका भी डेरिवेशन, बात बराबर है, ठीक है। इसमें क्या करना होता है, बस इसी लाइन को देखो, इस लाइन को मिलाकर प्रूफ आगे हम कराएँगे ना जब लाइन से, तो आपको ये प्रूफ भी करा देंगे। बात एक ही है, ये डेराइव करके किया है, ये ऐसे कर रहे हैं। अब ये एंगल हमें एक सौ दस दिया है, हमें इस बार यहां वाला एंगल दिया गया जो कि पिचानवे दिया गया, तो जो ये थीटा आएगा वो पिचासी आ जाएगा, तो ये पिचासी हो गया, ये एक सौ दस हो गया, तो बीटा क्या, तो पिचासी दूना हमारा होता है कितना, एक सौ सत्तर माइनस एक सौ दस, तो बीटा बराबर साठ। तो ये आपका जल्दी आ जाएगा। हमने आज के सेशन में आपको पहले बताया था कि हर एक क्वेश्चन को कोशिश रहेगी दो दो तीन तीन बार बताने की, और ऐसा ही हमने किया। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।
आशा है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। प्यारे दोस्तों, download Prakash Awasthi app, buy this course नाम मात्र के शुल्क में। और अगर आपको वीडियो पसंद आया, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए और कमेंट बॉक्स में बताइए और क्या इंप्रूवमेंट करना चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।